स्टेज़ पे कोंग्रेस पार्टी के सब सीनियर नेटा हमारे प्यारे कार्यकरता भाईयों और भेनो प्रेस के हमारे मित्रों आप सबका यहां बहुत-बहुत स्वागत नमस्कार वेदिक बिदुन नायकुल अंदर की प्रियमाईन कॉंग्रेस कार्य करतेल की अक्कलू चल्यल्लू अन्नलू तम्मुल्लू प्रेस्पीडिया वन्द अंदर की स्वागतं पलुक्तुन्दानू कुछ दिनों से ये भारत जोडो यात्रा तमिल नाडू से केरला केरला से करनाटक करनाटक से आंदरा और अब तेलंगाना तक पहुची है और ये तेलंगाना के बाद महाराष्ट्रा, मध्यप्रदेश, राजस्तान, कश्मीर तक जाएगी इस यात्रा में आपको कहीं भी नफ्रत और हिंसा नहीं दिख सकती मारपीट, गालियां ये इस यात्रा में आपको नहीं सुनाई देंगी, नहीं दिखाई देंगी नदी जैसी यात्रा है, इसमें सब धर्म के लोग, सब जात के लोग, भुजुर्ग लोग, युवा, महिला, सब एक साथ चल रहे है दक्का लगता है, भीड में कोई गिर जाता है, एक दम जन्ता उसे उठा देती है यह पुड़न्न यह उरन्न यह यात्र लोग, खिद्द बढ़ते, अंदर हो कल सी लेपी, मुंदु को थीशको पोए, बरी आउपड़तों द अंदर की जैसे, जब हम तलंगाना के अंदर आ रहे थे, बहुत भीड थी, धक्का मुक्की हो रही थी, उत्तम रेडी जी गिर गए और एकदम, भीड ने उत्तम रेडी को मैंने देखा, एकदम उठा दिया तो, भाईयों और बहनों, यह जो यात्रा है, यह सच्चा हिंदुस्तान है जहां, सब लोग एक दूसरे की मदद करते हैं हम साथ आठ घंटे चलते हैं, और जो भी आता है, उसकी बात सुनते हैं किसान, मजदूर, युवा, माताएं, बहने, जो भी हमारे पास आता है, हम उनकी बात सुनते हैं शिकायत करते हैं, तो भी सुनते हैं और साथ आठ घंटे सुनने के बाद, हम पंदरा मिनट भाशन करते हैं यही है हिंदुस्तान, इदे हिंदुस्तान, इदे पारत देशंग में पाविस तुननना हूँ जो राजनेता होता है, उसको जनता की आवाज सुननी चाहिए राजकिया नाइकुडंटे जनव्योक का मात विनाली आज, बीजेपी के लोग, आरेसेस के लोग, पी आरेसेस के लोग, जनता की आवाज को दबा रहे हैं इरोज बीजेपी वालडु गानी, आरेसेस वालड़ानी, पी आरेसेस वालड़ानी, प्राजला कोव्योक्या सुनना हूँ BJP और RSS भाई को भाई से लड़ा रहे हैं लोगों को डरा रहे हैं हिंसा फेला रहे हैं यह सच्चा हिंदुस्तान नहीं है भाई और बेहनो इसलिए हिंसा के खिलाव नफरत के खिलाव हमने यह भारत जोड़ो यात्रा शुरू की है 3500 किलोमेटर चलेगी अंध कोसा में भारत जोड़ो यात्रा द्वारा मूडवेल आई दोंदल किलोमेटर लो नड़स्तो यह हिंसा यह विद्वेशों यह वन्नी गुड़ा दूरं बेट्टे अप्राहितन जेस्तनों और इस यात्रा को कोई शक्ति नहीं रोक सकती यह यात्र ने यह शक्ति गुड़ा आप लेदू यह कश्मीर पहुंचेगी केश्मीर ने चेरता हुँ आंडि आये तुफान आये बारिशों धूपों यात्रा पहंचेगी स्रीनगर पहुचेगी एंडईना वानना तुफान ना यह यात्रा कश्मीर ins Animacarta मों क्यों कि यह यात्रा हिंदुस्तान की यह थि ए अबंडस्तान की यवास कोई निए दुन्या में क्यों हिंदूस्तान की आवाजको दबा सकते हैं रश्ते में आलंगाना जंस्टा से बातचीत हो ही है कि त्यून अब तमा किसानों से बात करने का मौका मिल रहा है युवा हमारे साथ चल रहे हैं वो अपनी समस्या के बारे में बोल रहे हैं जो छोटे वियापारी हैं हैं उन्होंने अपनी बात हमें बताई तो उन्होंने जो कहा मैं आपको बता देता हूं युवाव से बात होती है मैं पहला सवाल पुछता हूं क्या पढ़ रहे हूं और कहां पढ़ रहे हो यकड़ दू कुंट नर्वानी कहते हैं कि तेलंगाना में सरकारी स्कूल सरकारी कॉलेज़ और उनिवर्सिटीज सारी की सारी प्राइवेटाइज किये जारी है मेकैनिकल एंजिनियर से बात करो पूछो क्या करते हो इंजिनियरिंग करते हो नौकरी करते हो कहते हैं नहीं हमारे पास रोजगार नहीं है मेकैनिकल इंजिनियर हूँ सॉफ्ट्वेर इंजिनियर हूँ चदु कुन वर लड़ी ते मागेटिवंटी उद्योगा लेवू अवकाशा लेवन जेप्चेप्त नहीं तो क्या करते हो डिलिवरी का काम करते हैं लेबर का काम करते हैं मगर जिस चीज को हमने पढ़ा उसका हम फाइदा नहीं उठा पा रहे ते लंगाना में ये चदु लेगते में चदु नहीं टानी उपयोग चलेका पोथ नहीं में उद्योगाल चेश से जबी मनव यस्णरू रोजगार नहीं मिलता मगर फीस देनी पढ़ती हैं और जो रिइंबर्समेंट सरकार ने करना था वो सरकार ने बंद कर दिया है तो लाकों युवा आज कलंगाना में बेरोजगार है हैंडलूम वर्कर से बात करो छोटे वियापारियों से बात करो पहला सवाल जी एसटी का होता है चेने तकार में कल लोगानी चिन्न वियापार लोगानी जी एसटी गुरूंची वरी आवेंदना कोपों यक्तन जेस्तु नारू और दूसरी बात नोट बंदी की होती है हैंडी क्राफ्ट की इंडस्ट्री को तलंगाना में जी एसटी लागू करके खतम कर दिया है हैंडी क्राफ्ट टू चेने तपनल पाई मदटी सारी जी एसटी विदिंचिवार लिपंदी वर्तनारू और मैंने कल अपने बाशन में कहा जैसे ही कॉंग्रेस यहां पे सरकार बनाएगी वैसे ही हैंडी क्राफ्ट में हम जी एसटी का कॉंपंसेशन हैंडी क्राफ्ट वर्कर और इंडिस्ट्री को दे देंगे में प्रभुत्तों लो राबोतन लो में प्रभुत्तों लो रागा ने हैंडी क्राफ्ट सू चेने तपनल पाई जी एसटी की कंपन्सेशन इवा बोतनों कॉंग्रेस प्रभूत्तों बाईयों और बेनों रोजगार की बात मैंने कही रोजगार गायब क्यूं हुआ ये आपको समझना है अननलू तमूलू अक्कलू चललू उद्योगालू यंदुकु माय माय नही और बहुत सारे चोटे व्यापारियों ने दुकान दारों ने मुझे ये बात बोली है इन सडकों पे जैसे ही नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी की और गलत जी एस्टी लागू की सारे के सारे चोटे व्यापारी स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले उनके बिजनेस बंद हो गए नरेद्र मोधिगारू नोट ला रद्दू प्रक्रिय चेशन पर संदी चिन्द व्यापारू लगी बद्द्द व्यापारू लगी वारी बिजनेस लुचाला थीव रंगा देबदी नेज़ेपी मनविजेशन नरू नोट बंदी और जीएस्टी पॉलिसी नहीं है यह चोटे व्यापारियों को स्मॉल और मीडियम बिजनेसेज को और किसानों को खतम करने के हतियार है नोट बंदी गानी जीएस्टी गानी पॉलिसी कादू चिन्न व्यापार लगी राइटल नी चंपे से प्रक्रियां जिब मनेजसना न चोटे व्यापारी मॉल और मीडियम साइज बिजनेस देश को रोजगार देते हैं चिन्न व्यापार लू मीडियम साइज बिजनेस लू देशं लो उद्योगालू कल्पिंचे प्रक्रिया और वो रीड के अटी नरेंद्र मोधी जी ने नोट बंदी जीएस्टी और कोवि इसलिए तलंगाना के उवाँ को हिंदुस्तान के उवाँ को रोजगार नहीं मिल रहा है अंदकोस में तलंगाना रास्तन लोग अनी बारत देशन लोग अनी युवत की उद्योगालू तरकडन लेदू हमारी सरकार यहां आएगी तो जो चोटे भी अपारी है स्मॉल और मीडियम बिजनस चलाने वाले लोग हैं किसान हैं मजदूर हैं उनकी हम पूरी मदद करेंगे और एक बार फिर उनका जो बिजनस है वो चालू करवाएंगे में मुद तलंगान लो प्रभुत वियर पाड़ जेव तुर नो चिनन व्यापार लगी मद्यतरगे व्यापार लगी राइट लगी पूर्तिगा साहन जेव तुर नो और मैं आपको बता रहा हूं यह जो प्राइवर्टाइजेशन हो रहा है स्कूल्स का, कॉलेजेश का, युनिवर्सिटीज का इसको हम बंद करेंगे और सरकार का पैसा फिर से पुब्लिक एजुकेशन में युनिवर्सिटीज में स्कूल्स और कॉलेजेश में डालेंगे में मुँ अधिकारन लोचिंतलवाता, यी खलाशा ललू, कॉलेज युनिवर्सिटीज प्राइवेटी रेकरन कारिकर में बंजेशी, में मुँ प्रभुत्व सम्मुतो, यी कॉलेज लनी, इसकूल लनी, इसकूल लनी, युनिवर्सिटीज आद्पुतंगा नरोबोत नाम एक तरफ, एक तरफ बेरोजगारी, और दूसरी तरफ महंगाई, नरेंद्र मोदी जी कहते थे, हर साल तो करोड युवाओं को रोजगार देंगे, आज रोजगार के बारे में ना नरेंद्र मोदी ना आपके चीफ मिनिस्टर एक शव्द बूलते हैं, ये रोज नरेंद्र मोदी जानी, इकड़ मुख्यमंत्री जानी, उद्ध्योगाला खल्पोन विश्ण लोग का माट गुड़ा माट आरत लेरू, हर रोज देखते हैं, मेरे हाथ, चीफ मिनिस्टर के हाथ, तेलंगाना की कितनी जमीन गई, प्रती रोज आदरनी पोर्टल लो येंत भूमी उचिंदी पोई नरे विश्ण लोगमनिस्तु टड़ू, हर रात उनको रिपोर्ट मिलती है, कितनी जमीन उन्होंने धलितों से चीनी, कितनी आदिवासियों से चीनी, कितनी गरीबों से चीनी, प्रती रात्री आप पोर्टल द्वारा डली तुलू, गिरजन लू, आदिवासल लिंची, येंत भूम लाकु नड़ो आतनिक जलुस्तु नदी, ये जो भूमी पॉर्टल है इनका, इसका क्या नहां है भूमी पॉर्टल है? धरनी पॉर्टल, धरनी पॉर्टल जो इनका है, जो बनाया है, हमारी सरकार आएगी तो इसको टाइट करेंगे, कहां किसकी जमीन गई, सब पता लगाएंगे, और जो दलेतों, आदिवासियों और गरीब लोगों की जमीन चीनी गई है, वो उनको वापस दिलवाई जाएगी, और सिरफ जमीन वापस नहीं दी जाएगी, उनको जमीन का हख दिया जाएगा, कि वो अपनी जमीन पर, अगर उनको बैंक लोन लेने की जरुवत हो, तो वो बैंक लोन ले पाएं, आज कल उनको सहुकारों से बैंक लोन लेना पड़ता है, 25% इंट्रेस्ट देना पड़ता है, इपुडू, बैंक लिंची काकुंडा, प्राइवेट वट्टी तार लिंची, 24% वट्टी तीस कोर सना आउसना होस्तन दी, एक तरफ बेरोजगारी, दूसरी तरफ महेंगाई, नरेंद्र मोधी जी कहते थे, 400 रुपए का सिलिंडर हो गया है, अब हजार रुपए का हो गया है, पेट्रोल सत्तर रुपए का हो गया, अब 100 रुपए का हो गया, डीजल 56 रुपए का हो गया, 100 रुपए का हो गया, नरेंद्र मोधी कुछ नहीं बोलते, आयों और बेनों मैं लोकसभा में में मेंबर ओपार्लमेंट हूँ और मैं आपको बताना चाहता हूँ जो भी बिल बीजेपी पास करवाना चाहती है ती आरेस उनका पूरा समर्तन देती है जो भी बीजेपी चाहती है चाहे वो किसानों का बिल हो कुछ भी हो बस इशारा देना पड़ता है टी आरेस काम शुरू कर देती है बीजेपी पार्लेमेंट लो ये पिल्लू प्रवेश पेटिना रही तुला चट्ट माइना सरे टी आरेस पार्टी मुंदूंदी वाड़क मददू पलगतु नदी विपक्ष कोई मुद्दा उठाता है उससे ध्यान उठाने के लिए एकदम टी आरेस काम शुरू कर देती प्रतिपक्ष पार्लेमेंट लो देरी में निरसन तेले जेश ना तियारस पार्टी मात्रों बीजेपी के मद्द का निलुस्तु नदी भाइयों और बेहनों बीजेपी और टी आरेस एकी चीज है पीजेपी टी आरेस दंदू दंदे रंडू कल से उनना ही चुनाओ के समय में ड्रामा होता है मगर मिलकर काम करते हैं एलेक्शन लो पुड मात्रों में बीजेपी टी आरेस इदो ड्रामा लुचेस तरू ठतिम समय उनलों वाड़ों कल सुनर मातने माला यस तरानू जुनाओ आता है सो दोसो क्रोड रुपे दोनों डाल देते हैं जहां भी गोवा में बाकी प्रदेशों में कॉंग्रेस पार्टी है वहां पे बीजेपी पैसा देके सरकारें गिरा देती है बाईयों और बैनों यह जो पैसा बाठते हैं चुनाओ में यह किसका पैसा है यह आसमान से तो नहीं गिर रहा है बाईयों और बैनों यह ब्रश्टा चार का चोरी का पैसा है आपके जेब में से निकाला जा रहा है यह काम टीरेस और बीजेपी मिलके करते है और राजनेती चुने हुए लोगों ले के लिए करते हैं चुने हुए दो तीन इनके मित्रों के लिए करते हैं हिंदुस्तान के लेवल पे नरेंद्र मोदी के तीन चार मित्र हैं बारत देश स्थाई लो नरेंद्र मोदी के मुगूर नलगुर दोस्त लो नरू हिंदुस्तान के सारे के सारे बिजनेस नरेंद्र मोदी जी ने उनको पकड़ा दी हैं बारत देशन लो मत्तों व्यापार बनता गुड़ा आयना मुगूर नलगुर मित्र लेकी अपजे पिंडू और यहां पर जो आपका शिक्षाग पैसे यहां दो पैसा है स्वास्त का पैसा है जो आपको मैस मिलना चाहिए वो इरिगेशन प्रोजेक्स के तुरू आपके चीफ मिनिस्टर अपने जेव में डालते रहते हैं 24 गंटा विद्या वईध्या मीधा कर्चु पेट्टाल सिनल सुम्मनी मुख्य मद्री इरिगेशन मीधा एद्दू कर्चु पेट्टाल आणिए अडला कमिश्यल लकोसाओं लंचा लकोसाओं एक तरफ धरनी पोर्टल दूसरी तरफ इरिगेशन प्रोजेक्ट तो इसलिए हमने यात्रा शुरू की है पेरोजगारी के खिलाफ महंगाई के खिलाफ और भारत को जोड़ने के लिए और देखिये अभी साथ बज गए हम छे बजे आज शुरू किये है 25 किलोमेटर चले है 25 किलोमेटर ले नर्ची नमो मगर अजीब सी बात है देखिये उत्तम जी का चेहरा देखिये ये रेड़ी जी का चेहरा देखिये रेवन्त का मेरा चेहरा देखिये ये अजीब सी बात है कि इन चेहरों पे धकान नहीं दिखरी क्यूं? क्यूंकि हम अपनी शक्ति से नहीं चल रहे हम आपकी शक्ति का प्रयोग करके चल रहे हैं आपके प्यार से आपकी शक्ति से हम आगे बढ़ रहे हैं इसके लिए आप सब को दिल से बहुत बहुत धन्यवाद नमस्कार जाहिए नमस्कार जाहिए जोड़ो जोड़ो